नमस्कार, मैं हूं शिवांगी, आप सबों का स्वागत है Bihari Media में। तो चलिए जानते हैं आज के 15 बड़ी खबरों को विस्तार से। पहली खबर है बिहार से, जहां मिड डे मील योजना में डाटा एंट्री ऑपरेटर की होगी बहाली, सोलह हजार मानदेय। बिहार के स्कूलों में मिड डे मील की गुणवत्ता में सुधार और बेहतर संचालन के लिए सरकार ने बड़ा कदम उठाया है। इसके तहत अब शिक्षा विभाग द्वारा डाटा एंट्री ऑपरेटर की बहाली की जाएगी। विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने पहले ही इसकी घोषणा की थी, अब उस पर कार्रवाई शुरू हो गई है। योजना के निदेशक मिथिलेश मिश्रा ने बताया कि मिड डे मील योजना के तहत मानदेय पर डाटा एंट्री ऑपरेटर नियुक्त होंगे, उन्हें सोलह हजार रुपए का मानदेय दिया जाएगा। इसके लिए 9 से 12 अगस्त तक इसके लिए अभ्यर्थियों के लिए परीक्षा और इंटरव्यू का आयोजन किया जाएगा। मिड डे मील योजना निदेशालय परिसर में टाइपिंग टेस्ट किया जाएगा। राज्य के सभी प्रखंडों में इनकी तैनाती की जाएगी। बिहार में अगले बहत्तर घंटे मानसून मेहरबान, भारी बारिश की चेतावनी, 10 जिलों में ऑरेंज येलो अलर्ट। राज्य में अगस्त में मानसून की सक्रियता बढ़ी है। अगले दो तीन दिनों तक राज्य भर में कहीं भारी तो कहीं मध्यम तो कहीं आंशिक बारिश के आसार है। मौसम विभाग ने 10 जिलों में भारी या बहुत भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। आठ जिलों यानी दरभंगा, सहरसा, मधेपुरा, सुपौल, वैशाली, समस्तीपुर, खगड़िया व भागलपुर में बहुत भारी बारिश को लेकर ऑरेंज अलर्ट, जबकि दो जिलों यानी सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर में भारी वर्षा को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। मानसून का प्रभाव अगले तीन दिनों तक बने होने के कारण अच्छी वर्षा के संकेत है। पटना समेत मुजफ्फरपुर, सारण एवं बक्सर में अगले 24 घंटे तक बारिश और वज्रपात की चेतावनी जारी है। अगले 24 घंटे के दौरान पटना समेत प्रदेश के कई जिलों में झमाझम वर्षा की आसार है। प्रदेश के आठ जिलों यानी दरभंगा, सहरसा, मधेपुरा, सुपौल, वैशाली, समस्तीपुर, खगड़िया व भागलपुर में बहुत भारी वर्षा को लेकर ऑरेंज अलर्ट, जबकि दो जिले यानी सीतामढ़ी, मुजफ्फरपुर में भारी वर्षा को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। मानसून का प्रभाव अगले तीन दिनों तक बने रहने के अच्छे वर्षा के संकेत है। बिहार में सोन और गंडक नदी का बढ़ा जलस्तर, तटीय इलाकों के लोग बाढ़ को लेकर सहमे। बिहार में पिछले दो दिनों की बारिश के बाद सोन और गंडक नदी के जलस्तर में बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है। दोनों नदियों में आई उफान से तटीय इलाकों में रहने वाले लोगों की चिंताएं बढ़ गई है। अगर नदियों का जलस्तर इसी तेजी से बढ़ता रहा तो तटीय गांवों का में बाढ़ का पानी आ सकता है। इसको लेकर आम लोगों के साथ साथ प्रशासन भी सतर्क हो चुका है।
नासरीगंज से मिली जानकारी के अनुसार प्रखंड क्षेत्र में भारी वर्षा के बाद सोन नदी के जलस्तर में काफी बढ़ोतरी हो रही है। दिन प्रतिदिन सोन नदी का जलस्तर बढ़ रहा है। इससे सोन नदी के तट पर बसे गांवों के लोगों को कटाव की चिंता सताने लगी है। सोन नदी विकराल रूप धारण कर चुकी है। पहाड़ों पर लगातार हो रही बारिश से इंद्रपुरी बराज में काफी ज्यादा पानी आ चुकी है, जिससे सोन नदी में धीरे धीरे छोड़ा जा रहा है। सोन नदी में पानी बढ़ने से सोन डीले पर रहने और खेती करने वाले लोग अपने घरों की ओर पलायन को मजबूर हो गए हैं। आईआरसीटीसी मामले में लालू प्रसाद को लेकर हुई सुनवाई, चार्ज फ्रेम करने पर हुए बहस, 16 अगस्त को होगी अगली सुनवाई। रेलवे घोटालों के टेंडर से जुड़े आईआरसीटीसी मामले में राउज एवेन्यू कोर्ट दिल्ली में कल सुनवाई होगी। इसमें सह आरोपियों की तरफ से चार्ज फ्रेम करने का बहस हुई। अब 16 अगस्त को सुनवाई होगी। इससे पहले की सुनवाई में लालू प्रसाद के वकील ने कहा था कि सीबीआई रेलवे के पॉलिसी बनाने में लालू प्रसाद के दखल को साबित नहीं कर पा रही है। आपको बता दें कि 2004 से 2009 के बीच लालू प्रसाद देश के रेलवे मंत्री थे। इस दौरान रेलवे बोर्ड ने विभाग के होटलों और ट्रेनों में कैटरिंग सेवा आईआरसीटीसी को सौंप दिया था। झारखंड के रांची और ओडिशा के पुरी में स्थित होटलों में के टेंडर में गड़बड़ी के मामले में उजागर हुए थे। सीबीआई ने इस मामले में लालू प्रसाद सहित अन्य कई लोगों के खिलाफ चार्जशीट दाखिल कर रखा है। अब बिहार की जेल में ही रहेगा यूट्यूबर मनीष कश्यप। कोर्ट ने कहा बेतिया में कई केस यहीं रखना सही, पेशी के लिए पटना ले गई पुलिस। यूट्यूबर मनीष कश्यप अब बिहार की जेल में ही रहेंगे। बेतिया कोर्ट में आज तमिलनाडु पुलिस ने उन्हें पेश किया। इस दौरान कोर्ट ने कहा कि इन पर बेतिया में आधा दर्जन से ज्यादा मामले चल रहे हैं, इसलिए मनीष को अभी बेतिया जेल में ही रखा जाएगा और यहीं से तमिलनाडु मामले में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से पेशी होगी। District prosecution officer Umesh Kumar Vishwas ने कोर्ट में एक पिटीशन देकर अनुरोध किया कि यूट्यूबर पर पटना में भी मामले दर्ज है, जिसमें पेशी को आदेश है, इसीलिए इसे पटना जाने दिया जाए। जिसके बाद कोर्ट ने पटना जाने का आदेश जारी किया। पेशी के बाद पुलिस मनीष को लेकर पटना जा रही है। बता दें कि बेतिया व्यवहार न्यायालय में सोमवार को यूट्यूबर मनीष कश्यप को बीजेपी विधायक से रंगदारी मांगने और बैंक मैनेजर से अभद्रता के मामले में अलग अलग कोर्ट में पेश किया गया। तमिलनाडु में बिहार के मजदूरों के साथ मारपीट का फर्जी वीडियो शेयर करने के मामले में मनीष तमिलनाडु के मदुरई जेल से चार महीने में बंद था। बेतिया कोर्ट के आदेश के बाद तमिलनाडु पुलिस आज सप्त क्रांति ट्रेन से लेकर आई थी। मनीष की सुरक्षा में 60 से 70 पुलिसकर्मी तैनात किए गए।
बिहार में जातीय गणना फिलहाल जारी रहेगी, सुप्रीम कोर्ट ने कहा। 14 अगस्त को सुनेंगे मामला, एचसी के फैसले के खिलाफ याचिका पर सुनवाई स्थगित। सुप्रीम कोर्ट ने बिहार सरकार के जाति आधारित सर्वेक्षण को बरकरार रखने के पटना हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ दायर याचिका पर सुनवाई स्थगित कर दी है। याचिका एनजीओ एक सोच एक प्रयास की ओर से दायर की गई थी। अब 14 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले पर सुनवाई होगी। लाइव लॉ के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने सोमवार को कहा कि जनगणना का 80 प्रतिशत काम पूरा हो चुका है, 90 प्रतिशत पूरा हो जाएगा, क्या फर्क पड़ता है। एक अगस्त को पटना हाईकोर्ट ने जातिगत गणना को चुनौती देने वाली सभी याचिकाओं को खारिज कर दिया था। हाईकोर्ट ने अपने आदेश में कहा था कि सरकार चाहे तो गणना करा सकती है। पटना में पहनने के बाद भी इस गलती पर देना होगा जुर्माना, कैमरे की नजर आने पर कटेगा ई चालान। पटना में ट्रैफिक नियम तोड़ने पर शहर के लगे कैमरों द्वारा ई चालान कट रहा है। ऐसे में बाइक पर बिना हेलमेट या कार में बिना सीट बेल्ट के चलने वाले लोगों की जेब हल्की हो रही है। इसी क्रम में शहर की यातायात व्यवस्था सुधारने के लिए ट्रैफिक पुलिस ने एक और कड़ा कदम उठाया है। दरअसल पटना में अब रेड लाइट सिग्नल के दौरान जेब्रा क्रॉसिंग के नियमों का उल्लंघन करने पर भी ई चालान कटने लगा है। शहर में आई ट्रिपल सी के कैमरे ऐसे वाहनों को कैच करने के लिए तैयार हो चुके हैं जो जेब्रा क्रॉसिंग के नियमों का उल्लंघन करेंगे। जेब्रा क्रॉसिंग के उल्लंघन पर एक हजार रुपए का जुर्माना देना होगा। अब तक कैमरे के माध्यम से बिना हेमलेट, ट्रिपल साइट आदि का ई चालान कट रहा था। जेब्रा क्रॉसिंग के नियमों का उल्लंघन करने पर ई चालान कटने की चेतावनी जुलाई महीने के अंत में ही ट्रैफिक पुलिस ने दी थी। 9 अगस्त से पूरे देश में चलेगा मेरी मिट्टी मेरा देश अभियान। हर गांव को दिल्ली भेजी जाएगी मिट्टी, अमृत वन का होगा निर्माण। औरंगाबाद सांसद सुशील कुमार सिंह ने बताया कि 9 अगस्त से पूरे देश में प्रधानमंत्री के निर्देशानुसार मेरी मिट्टी मेरा देश अभियान चलाया जाएगा। इस अभियान के तहत जिला के भाजपा कार्यकर्ता हर गांव में जाएंगे, जहां गांव की मिट्टी को पूजन तथा नमन करते हुए आदर सहित गांव की मिट्टी को प्रखंड मुख्यालय लाया जाएगा, जहां से मिट्टी को अमृत कलश, कलश में भरकर दिल्ली भेजा जाएगा और यही भारतवर्ष के सभी गांवों से भेजी गई मिट्टी से दिल्ली में अमृत वन का निर्माण किया जाएगा, जिसमें हजारों तरह के पौधों का वृक्षारोपण किया जाएगा। वहीं प्रेस वार्ता के दौरान भाजपा के जिला अध्यक्ष मुकेश शर्मा ने बताया कि ये कार्यक्रम 9 अगस्त से चालू किया जाएगा। इस अभियान के दौरान हम सभी भाजपा कार्यकर्ता हाथ में तिरंगा लेकर जिला के सभी गाँव में जाएंगे और उस गाँव की मिट्टी को नमन करते हुए आदर सहित मिट्टी को प्रखंड मुख्यालय लाया जाएगा, जहां से मिट्टी को अमृत कलश में भरकर 27 अगस्त को दिल्ली पहुंचा दिया जाएगा।
हाजीपुर लो सीट से मेरी मां लड़ेगी चुनाव, चिराग पासवान ने चाचा पशुपति पारस को फिर दे दिया टेंशन, खुद जमुई में से लड़ेंगे चुनाव। खगड़िया शहर के कोशी कॉलेज मैदान में आज आयोजित जनसभा में लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने अपने चाचा पशुपति कुमार पारस और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर जमकर हमला बोला। चिराग ने कहा कि पिता के निधन के बाद मेरे अपनों के सहारा देने के बजाय दर्द देने का काम किया। हाजीपुर सीट मेरे पिताजी की कर्मभूमि रही है। उन्होंने कहा कि जिस तरह हाजीपुर की जनता का मेरा पिता मेरे पिता ने ख्याल रखा था, उनका पुत्र होने के नाते मेरा भी फर्ज बनता है कि मैं वहां की जनता का ख्याल रखूं। लिहाजा इस सीट पर या तो मैं लड़ूंगा या मेरी मां लड़ेगी। पिता के निधन के बाद मां का हक अधिक बनता है। वर्ष 2019 के चुनाव जिस जिस सीट लोजपा चुनाव लड़ रही थी वो सभी सीट लोजपा रामविलास के प्राथमिकता में है। महंगाई से टमाटर के लाल होने के बाद अब प्याज लाएगा आंखों में आंसू, जानिए कब तक होगी कीमतों में बढ़ोतरी। देखिए, टमाटर की बढ़ती कीमत के बीच अब प्याज की भी महंगे महंगाई होने की बात सामने आ रही है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो अगस्त के अंत तक प्याज की कीमतों की बढ़ने की संभावना है। दरअसल बारिश के कारण फसलों को काफी नुकसान हुआ है। इस साल जनवरी मई की अवधि के दौरान प्याज की कीमतों में गिरावट से उन उपभोक्ताओं को कुछ राहत मिली जो काफी महंगे अनाज, दालों और अन्य सब्जियों की खरीद कर रहे थे। हालांकि इससे प्याज किसानों को नुकसान हुआ और इसका असर बुआई पर भी पड़ा। वहीं अब प्याज की कीमतों में बढ़ोतरी होने की संभावना है। बता दें कि एक रिसर्च रिपोर्ट में कहा गया कि आपूर्ति में संभावित कमी के कारण सितंबर की शुरुआत में खुदरा बाजार में प्याज की कीमत 60 से 70 रुपए प्रति किलोग्राम तक बढ़ने की उम्मीद है। हालांकि अक्टूबर में आपूर्ति में सुधार होने से कीमतों में कमी आ जाएगी। के के पाठक का मेहनत रंग ला रही, निरीक्षण के बाद उपस्थिति में 50 प्रतिशत की बढ़ोतरी। अपर मुख्य सचिव के के पाठक का शिक्षा के लिए लगातार मेहनत अब रंग ला रही है। बिहार के स्कूलों में हर दिन निरीक्षण व्यवस्था लागू होने से बच्चों की हाजिरी में सुधार हुआ है। स्कूलों का निरीक्षण 1 जुलाई 2023 से शुरू हुआ तो चौंकाने वाला सच सामने आया। वहीं निरीक्षण रिपोर्ट में पता चला कि राज्य में करीब चौसठ प्रतिशत ऐसे स्कूल हैं जहां पर आधे से भी कम बचा बच्चे आ रहे हैं, जो अब सिर्फ बारह प्रतिशत रह गया है। बता दें कि राज्य में पिछहत्तर हजार से अधिक सरकारी स्कूल है। इनमें करीब पच्चीस हजार स्कूलों में प्रतिदिन शिक्षा विभाग के अफसर और कर्मी निरीक्षण करते हैं। वहीं विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने व्यवस्था बनाई है, जिसमें निरीक्षण के दौरान मुख्य रूप से स्कूलों में बच्चों और शिक्षकों की उपस्थिति की जांच होती है। प्रखंड जिलों के शिक्षा पदाधिकारियों को निर्देश है कि स्कूलों में बच्चों की उपस्थिति में अगर सुधार नहीं हुआ तो उन लोगों पर कार्रवाई होगी, साथ ही वेतन भी बंद कर दिया जाएगा। हालांकि निरीक्षण के बाद जितना सुधार प्रारंभिक स्कूलों में हुई है उसके अनुपात में माध्यमिक उच्च माध्यमिक स्कूलों में नहीं हुआ है।
136 दिन बाद संसद संसद में राहुल रिटर्न्स, विपक्षी गठबंधन इंडिया का जोश आई। मोदी सरनेम विवाद में सुप्रीम कोर्ट द्वारा सजा पर रोक के बाद राहुल गांधी की संसद सदस्यता बहाल कर दी गई है। कुल 136 दिनों बाद राहुल गांधी आज संसद पहुंचे और महात्मा गांधी की प्रतिमा के सामने प्रार्थना की। एक बार स्थगन के बाद दोपहर 12 बजे लोकसभा की बैठक शुरू हुई। वह कार्रवाई में भाग लेने सदन भी पहुंचे। इस दौरान कांग्रेस समेत विपक्षी दलों के सदस्य मणिपुर के मुद्दे पर नारेबाजी करते रहे। राहुल गांधी ने संसद में लौटने के विपक्षी गठबंधन इंडिया के घटक दलों के सांसदों का जोश हाई है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने राहुल गांधी की लोकसभा सदस्यता बहाल होने का स्वागत करते हुए सोमवार को कहा कि इससे भारत के लोगों, खासकर वायनाड संसदीय क्षेत्र की जनता को राहत मिली है। खड़गे ने ट्वीट किया, राहुल गांधी जी की संसद की सदस्यता बहाल करने का निर्णय एक स्वागत योग्य कदम है। ये भारत के लोगों और विशेषकर वायनाड की जनता के लिए राहत लेकर आया है। झारखंड में छब्बीस हजार एक शिक्षकों की भर्ती 8 अगस्त से आवेदन शुरू। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की ओर से होने वाली छब्बीस हजार एक शिक्षकों की भर्ती के लिए कल 8 अगस्त से आवेदन कर पाएंगे उम्मीदवार। Online G S S C dot N I C dot in पर आवेदन कर सकेंगे। एक महीने तक आवेदन प्रक्रिया शुरू रहेगी। इसके बाद 7 सितंबर को आवेदन समाप्त हो जाएंगे। इस पदों पर नियुक्ति झारखंड प्रारंभिक शिक्षक संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के माध्यम से होगी। कुल पदों में बारह हजार आठ सौ अड़सठ पद सहायक अध्यापकों के लिए आरक्षित किए गए हैं। वहीं तेरह हजार एक सौ तैंतीस पद गैर पारा शिक्षकों के लिए है। परीक्षा के लिए आवेदन शुल्क जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस उम्मीदवारों के लिए सौ रुपये होगा और झारखंड के एसएससी एसटी अभ्यर्थियों के आवेदन शुल्क पचास रुपये देना होगा। ये शुल्क ऑनलाइन जमा करना होगा। इस भर्ती की परीक्षा एक चरण में ली जाएगी। भर्ती परीक्षा में ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न होंगे और नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। अभ्यर्थी जिस विषय समूह से टीईटी पास होंगे उसी विषय समूह से में राज्य स्तरीय मेधा सूची के आधार पर सहायक आचार्य नियुक्ति के पत्र होंगे। बिहार में अब सुबह नौ से शाम चार बजे तक कोचिंग क्लासेस पर रो, रहेगी रोक, आदेश जारी। बड़ी खबर बिहार से आ रही है, जहां अब सुबह नौ से शाम चार बजे तक कोचिंग क्लासेस पर रोक रहेगी। आदेश का उल्लंघन पर सजा भी तय कर दी गई है। बता दें कि बिहार में शिक्षा विभाग की ओर से सख्ती लगातार बढ़ती जा रही है। शिक्षकों व शिक्षा विभाग के कर्मियों व पदाधिकारियों पर सख्ती व अनुशासन के निर्देश के बाद अब शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक की ओर से कोचिंग संस्थानों के लिए जिलों के पदाधिकारियों को नया फरमान जारी किया गया है। इसके तहत अब कोचिंग के संचालन में भी समय को लेकर कई पाबंदी कर दी गई है। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक ने प्रदेश के सभी जिला अधिकारियों को पत्र लिखकर कहा है कि सुबह नौ से शाम चार बजे तक कोचिंग संस्थानों को कक्षा संचालित करने की अनुमति नहीं दी जाए।
जिला अधिकारियों को उनकी ओर से पत्र भेजा गया है। भेजे गए पत्र में कहा गया है, कोचिंग इंस्टीट्यूट एक्ट 2020 को कारगर बनाए जाने की जरूरत है ताकि स्कूलों में शिक्षकों व छात्र छात्राओं की उपस्थिति सुनिश्चित हो सके।